फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। आज की इस वीडियो में हम एंटीलेप्रोटिक ड्रग्स के एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। देखिए, हमने 5000 एमसीक्यूज़ की सीरीज़ स्टार्ट कर रखी है और ये सीरीज़ जो है आपके सभी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। GPAT, NIPER, drug inspector, state pharmacist exam है, किसी भी स्टेट का आपका फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है या फिर आपका फार्मा का कोई भी एग्ज़ाम है, तो ये सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो इस सीरीज़ में अभी हमने pharmacology स्टार्ट करा हुआ है। pharmacology के हम टॉपिक वाइज एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं। ओके, तो इस आज का हमारा टॉपिक है एंटीलेप्रोटिक ड्रग, ठीक है। और आ, स्टार्ट करने से पहले देखिए, अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पे नए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलते रहें। तो फाइनली स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है आप हमारा, देखिए एंटीलेप्रोटिक ड्रग है जो लेप्रोसी के ट्रीटमेंट में यूज़ करेंगे, तो सिंपल सा है। ओके, तो क्वेश्चन देखिए आपका, sulfones are used in the therapy of, option देखिए आप, ट्यूबरकुलोसिस, लेप्रोसी, डिसेंट्री या ऑल ऑफ the above. ठीक है, सल्फोन्स जैसे आपका डेप्सोन होता है, ठीक है, तो ये किसके लिए यूज़ करते हैं? ये यूज़ करते हैं लेप्रोसी के लिए। ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, dapsone is used for the therapy of, तो डेप्सोन किसके लिए यूज़ करेंगे? वही है सिंपल, ट्यूबरकुलोसिस, अमीबिसाइड, लेप्रोसी या हेलमिंथियासिस, तो ऑप्शन सी हो जाएगा लेप्रोसी के लिए। नेक्स्ट है डैप्सोन एक्ट बाय इनिबिटिंग, तो डैप्सोन काम कैसे करता है? ऑप्शन देखिए, PABA uptake, DNA dependent RNA polymerase, cysteine and methionine uptake या ऑल ऑफ the above. तो किसके अपटेक को इनिबिट करता है डैप्सोन? ऑप्शन ए हो जाएगा आपका पाबा के अपटेक को इनिबिट करता है, पाबा मतलब पैरामीनो बेंजोइक एसिड। नेक्स्ट है केमिकली डैप्सोन is, option देखिए diamino diphenyl sulphone, diamino diphenyl sulphone DDS, या para amino salicylic acid, isonicotinic acid hydrazide, none of the given. तो डैप्सोन क्या होता है केमिकली? ये होता है diamino diphenyl sulphone, option A हो जाएगा four four diamino diphenyl sulphone होता है डैप्सोन। ओके, आपको याद रखना है, तो ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है side effect not occur during dapsone therapies. ठीक है, जो डैप्सोन की थेरेपी में डैप्सोन जब देते हैं तो साइड इफेक्ट आते हैं उस ड्रग के, तो कौन सा साइड इफेक्ट नहीं है आपको ये बताना है। देखिए phototoxicity, haemolytic anaemia, lepra reaction या हिपैटोटॉक्सिटी। तो डैप्सोन के साइड इफेक्ट्स में देख लीजिए आप, फोटो फोटोटॉक्सिटी आता है, हीमोलिटिक एनीमिया भी आता है, लेप्रा रिएक्शन आता है, लेकिन हिपैटोटॉक्सिटी नहीं आता, तो ऑप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा, क्योंकि इसमें नोट ही हमसे पूछा हुआ है।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, a patient with glucose six phosphate dehydrogenase deficiency if treated with dapsone dash will occur. Okay, तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज की डेफिशिएंसी होती है उन पेशेंट्स को अगर डेप्सोन देते हैं तो क्या होगा? ऑप्शन देखिए haemolytic anaemia, pernicious anaemia, diarrhoea, none of the above. Okay, देखिए अगर किसी पेशेंट्स में ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज की डेफिशिएंसी है उनको अगर डेप्सोन देंगे तो हीमोलिटिक एनीमिया हो जाता है। ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है antileprotic action of dapsone is due to mainly effect on. Option देखिए inhibition of folate synthesis, calcium channel blocker, phagocytosis और डीएनए सिंथेसिस। तो ये ऑप्शन ए हो जाएगा आपका inhibition of folate synthesis. Next है red dye that is used as an antileprotic is. Option देखिए इथियोनामाइड, इथेम्ब्यूटोल, पायराजिनामाइड या क्लोफाजिमिन। ठीक है, तो लेप्रोसी में एक तो हमने डेप्सोन देख लिया, डेप्सोन यूज़ करते हैं। एक होती है रेड डाई होती है जो यूज़ करते हैं, ठीक है, वो कौन सी है? वो आपकी ऑप्शन फोर जो क्लोफाजिमिन होती है। ओके, ध्यान रखना है, क्लोफाजिमिन एक डाई है जो लेप्रोसी में यूज़ करते हैं, लेप्रोस्टैटिक होती है, ये एंटी इन्फ्लामेटरी एक्शन भी होता है इसका, और इसका टी हाफ काफ़ी लॉन्ग होता है। नेक्स्ट है which of the following antibiotics are used in leprosy. कौन सी एंटीबायोटिक है लेप्रोसी में यूज करते हैं? देखिए ओफ्लोक्सासिन, माइनोसाइक्लिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन या ऑल ऑफ द गिवन. देखिए सारी की सारी ही एंटीबायोटिक्स हैं जो लेप्रोसी में यूज होती हैं। ओके, तो ओफ्लोक्सासिन, माइनोसाइक्लिन और क्लैरिथ्रोमाइसिन तीनों ही यूज करेंगे। नेक्स्ट है drug clofazimine belong to a class of. तो क्लोफाजिमिन जो आपने देखी थी अभी डाई होती है, लेप्रोसी में यूज करते हैं, तो कौन सी क्लास से बिलोंग करेगी ये? ऑप्शन देखिए फिनोथायाजीन्स, बेंजाइल पिप्राजीन्स, एल्काइल पिप्राजीन्स या रिमिनोफेनाजीन। ठीक है, तो ये ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, रिमिनोफेनाजीन। ओके, नेक्स्ट है लेप्रा रिएक्शन अकर इन। देखिए lepromatous leprosy, tuberculoid leprosy, both या नन। तो लेप्रा रिएक्शंस जो होती है वो कौन सी टाइप की लेप्रोसी में होती है? वो लेप्रोमेटस लेप्रोसी में होती है। ऑप्शन वन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है lepra reactions are likely controlled with. तो लेप्रा रिएक्शंस को कंट्रोल करने के लिए क्या यूज करेंगे? देखिए क्लोफाजिमिन, रिफाम्पिसिन, इथियोनामाइड या डेप्सोन। ओके, तो इसको लेप्रा रिएक्शंस को कंट्रोल करने के लिए देते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका क्लोफाजिमिन देते हैं। ओके, नेक्स्ट है एंटीलेप्रोटिक ड्रग क्लोफाजिमिन कोज। ठीक है, ऑप्शन देखिए हिपैटोटॉक्सिटी, फोटोसेंसिटिविटी, नेफ्रोटॉक्सिटी या नन। ठीक है, तो क्लोफाजिमिन जो है ये क्या कोज करती है? फोटोसेंसिटिविटी, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है skin discolouration from red brown to black is caused by. Option देखिए डेप्सोन, क्लोफाजिमिन, इथेम्ब्यूटोल या ऑल। ठीक है, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एडवर्स इफेक्ट है किसका, क्लोफाजिमिन का, याद रखना आपको, काफ़ी बार इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन आता है। तो क्लोफाजिमिन क्या करता है, skin discolouration from red brown to black, ये कौन सी ड्रग कोज करेगी, क्लोफाजिमिन। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, which antileprotic drug possess anti inflammatory activity. Options देख लीजिए, डैप्सोन, क्लोफाजिमिन, रिफाम्पिसिन या ओफ्लोक्सासिन। ठीक है, तो ये कौन सी ड्रग है, एंटीलेप्रोटिक ड्रग है जिसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्टिविटी भी है, ये हमारी कौन सी है, क्लोफाजिमिन है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is true about leprosy. तो लेप्रोसी के बारे में कौन सी बात सही लिखी हुई है, ऑप्शन देख लीजिए, leprosy is also known as Hansen's disease, ऐसे कह रहे हैं लेप्रोसी को हैंसन डिजीज भी कहते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन में क्या है, leprosy is caused by mycobacterium leprae, मतलब इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो है माइकोबैक्टीरियम लेप्री है। नेक्स्ट ऑप्शन है प्राइमरी एंटीलेप्रोटिक ड्रग आपका डैप्सोन है या ऑल। देखिए तीनों ही बातें सही लिखी हुई है, तो ऑप्शन फोर हो जाएगा आपका ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, लेप्रोसी जो है इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म आपको पता लग गया माइकोबैक्टीरियम लेप्री, लेप्रोसी को हैंसन्स डिजीज भी कहते हैं, और प्राइमरी एंटीलेप्रोटिक ड्रग में आपका डैप्सोन आता है जो होता है diamino diphenyl sulphone. Okay, next है lepromin test is positive in, option देखिए tuberculoid leprosy, lepromatous leprosy, both या नन। तो लेप्रोमिन टेस्ट होता है ट्यूबरकुलोइड लेप्रोसी में पॉजिटिव होता है, ऑप्शन वन राइट हो जाएगा आपका। ओके, नेक्स्ट है drug use to control lepra reactions are. तो लेप्रा रिएक्शंस को कंट्रोल करने के लिए कौन सी ड्रग्स होती हैं, देखिए ऑप्शन है क्लोफाजिमिन, क्लोरोक्विन, स्टीरोइड्स या ऑल। तो लेप्रा रिएक्शंस को कंट्रोल करने के लिए ये सारी ही ड्रग्स यूज कर सकते हैं, क्लोफाजिमिन, क्लोरोक्विन, स्टीरोइड्स। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा all of the above right हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है which one of the following anti microbial drug is suitable for treatment of both tuberculoid and leprosy. Okay, कौन सी ड्रग है जो ट्यूबरकुलोइड में भी, ट्यूबरकुलोसिस में भी और लेप्रोसी दोनों में यूज करते हैं। देखिए आइसोनियाजिड, पैरामिनोसैलिसिलिक एसिड, स्ट्रेप्टोमाइसिन या रिफाम्पिसिन। तो ये आपके ऑप्शन फोर हो जाएगा, रिफाम्पिसिन होती है जिसको ट्यूबरकुलोसिस में भी और लेप्रोसी में दोनों में यूज करते हैं। नेक्स्ट है flu like syndromes may be caused by the intake of, option है रिफाम्पिसिन, एस्प्रिन, I N H मतलब आइसोनियाजिड या रैनिटिडिन। तो फ्लू लाइक सिंड्रोम्स होती है, कौन सी ड्रग कोज करेगी, ये करेगी ऑप्शन ए हो जाएगा रिफाम्पिसिन। नेक्स्ट है fastest acting drug in leprosy. तो लेप्रोसी में सबसे फास्ट जो एक्ट करती है कौन सी ड्रग है, देखिए डैप्सोन, क्लोफाजिमिन, रिफाम्पिसिन या इथियोनामाइड। कौन सी ड्रग है जो फास्टेस्ट एक्टिंग ड्रग होती है लेप्रोसी में, वो आपकी होती है ऑप्शन थ्री हो जाएगा, रिफाम्पिसिन होती है जो फास्टेस्ट एक्टिंग ड्रग होती है। ओके, नेक्स्ट है question, a drug which cause pink to brownish skin pigmentation within a few weeks of the therapy is, कौन सी ड्रग है ऐसी, ऑप्शन देखिए इट्राकोनाजोल, क्लोफाजिमिन, लोमफ्लोक्सासिन या नियोमाइसिन। तो अभी हमने इस टाइप का क्वेश्चन देखा था, तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा, क्लोफाजिमिन होती है। ओके, नेक्स्ट है W H O regimen for treatment of lepromatous leprosy. Option देखिए dapsone plus clofazimine plus rifampicin. Next option में है dapsone plus rifampicin plus minocycline. Next option में दिया हुआ है dapsone plus ofloxacin plus clofazimine या dapsone plus ofloxacin plus clarithromycin. तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा dapsone plus clofazimine plus rifampicin होता है। ओके, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है all of the following are used in use to treat leprosy except. Option देखिए डैप्सोन, क्लोफाजिमिन, पायरिमिथामिन या ओफ्लोक्सासिन। तो इनमें से सारी ड्रग लेप्रोसी के लिए यूज करेंगे, बाकी एक को छोड़ के वो आपको बताना है। तो पायरिमिथामिन जो होती है एंटी मलेरियल ड्रग होती है, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। इसका लेप्रोसी में कोई काम नहीं है। बाकी डैप्सोन है, क्लोफाजिमिन है, ओफ्लोक्सासिन ये यूज़ करते हैं लेप्रोसी में। Next drug which is used in TB and leprosy is. देखिए ट्यूबरकुलोसिस और लेप्रोसी में अभी हमने एक क्वेश्चन में देखा था रिफाम्पिसिन यूज़ करते हैं ना, तो अभी इस क्वेश्चन में देखिए क्या है, कौन सी ड्रग यूज़ करेंगे। ऑप्शन देखिए इथियोनामाइड, रिफाम्पिसिन, बोथ या नन। तो रिफाम्पिसिन तो हमने देख लिया यूज़ करते हैं, बाकी एक ड्रग और है इथियोनामाइड को भी यूज़ करते हैं ट्यूबरकुलोसिस और लेप्रोसी दोनों में। तो आपको दोनों ड्रग के नाम याद रख करने हैं, इथियोनामाइड और रिफाम्पिसिन। तो ऑप्शन सी हमारा राइट हो जाएगा, बोथ, दोनों ड्रग को यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है dapsone is used for treating. Option देखिए लेप्रोसी, डर्मेटाइटिस हर्पेटिफॉर्मिस, बोथ या नन। देखिए डैप्सोन यूज करते हैं किसके लिए, लेप्रोसी के लिए आपको पता है, बाकी डर्मेटाइटिस हर्पेटिफॉर्मिस के लिए भी यूज करेंगे। तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका बोथ, दोनों के लिए यूज करेंगे डैप्सोन को। नेक्स्ट है अब एक क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आपका क्वेश्चन है देखिए dapsone is used for the therapy of, देखिए ट्यूबरकुलोसिस, अमीबिसाइड, लेप्रोसी या हेलमिंथियासिस। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस टाइप के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो होते हैं आपके फार्मा कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, हम अपने चैनल पर डिस्कस करते रहते हैं। तो अगर आप किसी भी चैनल जो फार्मासिस्ट एग्जाम है, आपके फार्मा कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, उनकी प्रिपरेशंस कर रहे हैं, चैनल आपके लिए बहुत यूजफुल रहने वाला है। तो अगर आप लोग नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.